के गाईज, hopefully all of you are doing good, कैसे हैं आप लोग? मैं नीरश पारिक स्वागत करता हूँ आप सभी का आप लोगों के अपनी अकेडमी मानस अकेडमी के यूट्यूब चैनल पे जी हाँ दोस्तों नीरश पारिक ऑफिशियल का नाम अब आग से आप लोगों के बीच में हो गया है और बहुत जल्दी अपने अप्लिकेशन का टाइटल भी मानस अकेडमी हो जाएगा तो सबसे पहले तो आप ये बताइए कि मानस अकेडमी आपको ये टाइटल लगा कैसा दोस्तों एक बहुत लंबी लीगल फाइट के बाद मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ और कहते हैं कि हिम्मत ए मर्दा मदद ए खुदा नेक इंसान के साथ में कुद्रत खड़ी रहती है तो हम जीत चुके हैं और हम कल से लाइव आप लोगों के बीच में आ रहे हैं सुबह 11 बजे तो सुबह 11 बजे से क्लासे शुरू हो जाएंगे आपके अपने चैनल के उपर पेपर वन की शांदार क्लास शुरू करेंगे सुबह 11 बजे और अपना सब्जेक पॉलिटिकल साइंस की भी क्लास होगी उसकी टाइमिंग क्या रहेगी वो मैं आप लोगों को अपडेट करके बता दूँगा अब आप लोगों की बारी है चैनल के लिंक को मैक्सिमम शेयर करिए चैनल के मैक्सिमम सब्सक्राइब करवाईए और कल सुबह 11 बजे सभी लोग लाइव आ जाईएगा पेपर वन की बहतरीन क्लास में दोस्तों डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोग देखेंगे कि आपको अपने अप्लिकेशन का लिंक भी अवेलेबल होगा तो जो अपना डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है एप का वो अभी आप जब ओपन करेंगे तो दिखेगा नीरज पर एक ऑफिशियल बट बहुत जल्दी ये टाइटल भी हम मानस अकैडमी के टाइटल से जोड़ देंगे मानस अकैडमी में अपडेट हो जाएगा सो बस यही एक खुश ख़बरी देने के लिए मैं बहुत उत्साहित था मैं बस यही वेट कर रहा था कि कब वो वक्त आएगा कि मैं मेरे स्टुडेंट्स के पास मैं फिर से जा पाऊंगा और उनको कह पाऊंगा कि आजाएए हम शुरू करते हैं ग्यान का यह सिलसिला पॉलिटिकल साइन्स आप लोगों का अपना सब्जेक्ट और विश्वास करिए हमारा टारगेट होगा मिनिमम हंड्रेड मिनिमम हंड्रेड स्टुडेंट्स को हम यहां से जे आरफ क्रेक करवाएंगे और बाकी आकड़ा तो बढ़ता ही जाएगा दोस्तों यह मानस अकैडमी एक्स्क्लूसिवली हम वर्क करेंगे सिर्फ और सिर्फ यूजी सिनेट जे रफ पे और कोई एक्जाम नहीं तो मेरे दोस्तों शेयर करिए जुड़ जाईए और खुशी मनाईए और यह जरूर बताईए कि मानस अकैडमी नाम आपको कैसा लगा मेरी तो आज आत्मा में बहुत खुशी है मैं दिल से बहुत खुश हूँ कैते हैं ना कि एक जो देखा हुआ सपना होता है जिस काम में आप जुड़े होते हो उस काम में जो समस्याएं आ जाती है तो शायद कुदरत कुछ अच्छा करने के लिए ही कुछ बुरा करती है ठीक है सुबा होने के लिए ही घंगोर अंधेरा चा जाता है क्योंकि सुबा को होना होता है तो हर सुबा के पहले जो अंधेरी शाम होती है अंधेरी अंधेरा जो रात का घंगोर अंधेरा होता है अब वो छटने वाला है सूरज निकलेगा कमल खिलेगा कमल खिलेगा पुनाम करते हुए आगे बढ़ेंगे कल सुबह 11 बजे मानस अकेडमी आपकी अपनी अकेडमी थैंक यू वेरी मच बबाए